तो स्टूडेंट्स ये हमारा question number twenty two, two upon seven x minus nine plus x upon three equals to three. देखिए कैसे करेंगे इसको सॉल्व। देखिए वेरिएबल इसमें है, इस टर्म में और इसमें भी है, तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको एलसीएम लेकर सॉल्व कर देना है। उससे पहले मैं थोड़ा इसको और अच्छे वे में लिखूं तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि बेटा ये न्यूमरेटर में है और इसके नीचे वन लेट कर लो तो आप टू की मल्टीप्लाई इससे कर सकते हो और सेवन की वन से, तो आप ऐसे लिख सकते हो इसको, ठीक है। और प्लस का x upon three equals to three. अब सेवन और थ्री का एलसीएम कितना आएगा? Twenty one. सेवन को ट्वेंटी वन बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई और उस थ्री की न्यूमरेटर से, तो थ्री टू जा सिक्स और bracket x minus nine, plus का सिंबल थ्री को ट्वेंटी वन बनाने के लिए सेवन से और उस सेवन की एक्स से इक्वल्स टू थ्री। चलिए इसको आप मल्टीप्लाई करें, सिक्स को एक्स से तो सिक्स एक्स, सिक्स की माइनस नाइन से तो फिफ्टी फोर प्लस का seven x upon twenty one equals to three. कुछ नहीं किया है, बस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर दिया है और बाकी एज इट इज सब उतार दिया, ठीक है। सिक्स एक्स ये है, सेवन एक्स ये है, सिक्स और सेवन थर्टीन और माइनस का fifty four upon twenty one equals to three. चलिए ट्रांसपोज करिए इसको, ये इधर डिवाइड में उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में, तो कितना हुआ ट्वेंटी वन थ्री जा सिक्सटी थ्री, तो thirteen x equals to sixty three, ये माइनस का फिफ्टी फोर इक्वल के उस साइड जाएगा तो प्लस का फिफ्टी फोर। ऐड करें थ्री और फोर सेवन, सिक्स फाइव इलेवन, और ये किसकी वैल्यू है थर्टीन एक्स की, लेकिन हमें तो एक्स की चाहिए, तो आप वन वन सेवन के डिवाइड में किसको भेज देंगे थर्टीन को, क्योंकि ये थर्टीन इसके साथ मल्टीप्लाई में है, तो थर्टीन नाइन जा, तो हमारा नाइन जो है ना आंसर आ गया, थर्टी नाइन जा वन वन सेवन, ठीक है। अब क्या करना है बेटा, इसको वेरीफाई करना है, तो taking left hand side, left hand side क्या है, वो है टू अपॉन सेवन ब्रैकेट और एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करना है आपको नाइन, और माइनस का नाइन और प्लस का नाइन अपॉन थ्री, यहां पर एक्स था, ठीक है। सॉल्व करना है इसको। चलिए नाइन में से नाइन गया, क्या क्या बचा जीरो, और प्लस का नाइन अपॉन थ्री जिसको आप और रिड्यूस करेंगे तो कितना लिखेंगे थ्री। जीरो की तो आप दुनिया में किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करें क्या आएगा जीरो, तो आपका लेफ्ट हैंड साइड कितना आ गया है थ्री, सिर्फ ये थ्री बचा, ये तो जीरो हो गया, जीरो प्लस थ्री जीरो, ठीक है। और क्वेश्चन में राइट हैंड साइड कितना दे रखा है आपको, देखिए राइट हैंड साइड कितना है, ऑलरेडी थ्री है। तो हमने देखा कि लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है किसके, राइट हैंड साइड के, दैट मीन्स हमारा आंसर क्या हो गया वेरीफाइड, ठीक है, कर दिया हमने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करें।